तो और दोस्तों कैसे आप सभी लोग, मैं आप सभी को वेलकम करता हूँ आपके favourite YouTube channel JR tutorials में। और मैं हूँ यार गौरव मुंद्रा, जो आपको पढ़ाता है एस पी ओ सी और उसी के साथ ही साथ इकोनॉमिक्स भी है ना। और दोस्तों आज चल रहा है इकोनॉमिक्स का लेक्चर नंबर थर्ड, लेकिन कौन सा लेसन चल रहा है? पहला, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले चलिए गाइए मेरे साथ चार मंत्र। एक बच्चा अगर असल में नया आया हो, पहले चैनल पे पहली बार आए हो, एक बार बता दो तो आप क्या करते हो। अच्छा देखिए दोस्तों, हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। आप जो भी स्टैंडर्ड में हो, जो भी आप रिलेटेड टॉपिक सर्च करना चाहते हो, पूरा चैनल आपका चेकआउट कीजिए। आपके जो भी आप वीडियो देखना चाहते हो देखिए, और आप चाहते हो कि आपको सजेस्ट करना चाहते हो कि सर प्लीज ये वाले टॉपिक पे भी वीडियो बना दीजिएगा, तो उसके लिए हमारी Instagram आईडी पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन आपके लिए है। बाकी कोई दूसरे आप फील्ड के हो, जैसे आप साइंस के बच्चे हो, तो आप साइंस के वीडियो पे जाके कमेंट कर सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं। पूरा चैनल आपका है, पूरी आपके लिए मेहनत चल रही है। आपको बस क्या करना है दोस्तों, प्यार बांटना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, ठीक है। चलिए अब इस पे आते हैं। इकोनॉमिक्स चल रहा है, लेसन नंबर फर्स्ट का लेक्चर नंबर थर्ड चल रहा है। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं, अगर कोई बच्चा डायरेक्ट ये लेक्चर पे आए तो प्लीज, ये तो सीधा कंटिन्यूएशन, पता है किसका, लेक्चर नंबर टू का। तो पहले तो दोस्तों आपको लेक्चर नंबर वन देखना है, सेकंड देखना है और थर्ड देखना है, उसके मतलब लाइन में चलना है। अगर कोई बच्चे कोई बच्चा है जो सीधा यहाँ से स्टार्ट करेगा तो मैं आपको बता दूं कुछ नहीं समझेगा। क्यों? इसका एक रीजन है। देखिए ये फिफ्थ पॉइंट चल रहा है, वो भी पता है किसका, हमने फोर्थ पॉइंट पर लेक्चर नंबर टू में एंड किया था। अब आप मुझे बताओ, आप मेरे साथ बैठोगे या पहले लेक्चर नंबर टू देखोगे, उसके बाद समझ के लेक्चर नंबर थर्ड पे मेरे साथ वापस मुझे जुड़ोगे, <laughs> हाँ ना, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। लेकिन उसके साथ दोस्तों आपको चार मंत्र गाना है। क्या था दोस्तों, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और फॉलो करना है। फॉलो किसे दोस्तों, ये मेरी Instagram आईडी है, आप मुझे जाके फॉलो कीजिए। बाकी फैकल्टी टीचर्स को जो आपके लिए दिन रात मेहनत करते हैं। एकदम रेडी, स्टार्ट करना है, है ना। फीस याद है ना, स्टार्ट टू एंड पूरी वीडियो देखनी है। एस पी एन ओ सी वाले बच्चे तो एकदम भाई फुल अंधा प्यार देते हैं मुझे, है ना। अब इकोनॉमिक्स वाले बच्चे आप भी दे दो यार, है ना। चलिए फिर स्टार्ट करें। देखिए दोस्तों, हमने लास्ट लेक्चर में क्या सीखा था, पहले मेरे साथ बात कीजिए। हमने सीखा था दोस्तों, हमने एंड किस पे किया था सर, हमने एंड किया था क्लासिफिकेशन ऑफ वांट्स में फोर्थ नंबर वाले पॉइंट पे, जिसका नाम था वैल्यू। लेकिन सर आज हम उसका आगे का कंटिन्यूएशन करने वाले हैं, है ना सर। अब ये सिखाओगे, बिल्कुल, वेरी गुड। अब दोस्तों चलिए फिफ्थ पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। आज हम सीखने वाले हैं वेल्थ क्या होता है, है ना। याद करो लेक्चर नंबर वन, कब से बार बार ये कंसेप्ट जो है, ये वर्ड जो है बार बार आ रहा था, आ रहा था कि नहीं? आप भी सोच रहे थे यार ये कुछ नया सा वर्ड है, एक अच्छा खासा डेफिनेशन अगर हमें मिल जाए तो क्या हम उसे थोड़ा अच्छे से समझेंगे। तो लीजिए आपके लिए आ गया है। वैसे खैर आपको ये पढ़ के कुछ ज़्यादा अच्छे से समझेगा नहीं, क्योंकि ड्राफ्टिंग थोड़ी सी गलत है बुक की, मुझे ऐसा लगता है, लेकिन ईजी हमें क्या चाहिए था, ईजी है, क्योंकि इन the end हमें क्या करना है दोस्तों, मार्क्स स्कोर करने हैं, है ना। देखिए वेल्थ का यानी कि मतलब, चलिए पहले बुकिश लैंग्वेज में क्या लिखा उसको समझते हैं। Anything which has a market value, मतलब उसकी कुछ प्राइस है, and can be exchange for money. मतलब कि सर इसका मतलब ये, अगर किसी और की इंसान की वेल्थ है, मैं उसे खरीद सकता हूँ क्या? बिल्कुल। आप कैसे खरीदोगे? पैसे देके। इसको दोस्तों कहते हैं वेल्थ, ठीक है। Wealth anything which has a market value, यानी कि आपके पास कुछ एक ऐसी चीज है जिसकी ना मार्केट वैल्यू है बहुत अच्छी। अब कोई इंसान जो आपके वेल्थ में इंटरेस्टेड है वो आपके पास आएगा, वो आपको बताएगा देखिए जो तेरी वेल्थ है ना सर, लेकिन वेल्थ होता क्या है, यानी कि दोस्तों आपकी पूरी प्रॉपर्टी, जो भी आपके पास जो भी है ना भाई साहब, सब लगा लो सब, मतलब एक पानी की बॉटल नहीं छोड़नी आपको, वो भी आपके वेल्थ में रखना है। और जब पूरा सबका वैल्यूएशन करेंगे, जो आखिरी अमाउंट आएगा वो होएगा दोस्तों मार्केट वैल्यू, और anything which has a market value, है ना, एनीथिंग मतलब कुछ भी जो आपका है, जिसके पास ना उसकी मार्केट वैल्यू है, can be exchange for money. आपकी जितने भी संपत्ति है ना यार, संपत्ति क्या कहते हैं उसे, हाँ हाँ प्रॉपर्टी, जो भी भाई सब सब लगा लो, पानी की बॉटल, कंघी, बाइक, सब लगा लो, उस पूरे मिलाकर उसको कहते हैं वेल्थ। अगर कोई आपका दोस्त है वो आपको उससे सब कुछ खरीदना चाहता है तो पूरी वेल्थ की पैसे देगा, आपसे ले लेगा। बस ये फर्स्ट पॉइंट में ये कहना चाह रहा है। ठीक है सर, कोई दिक्कत आई नहीं। अब दोस्तों वेल्थ के इसमें ना कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है, आओ समझते हैं। पहला दोस्तों यूटिलिटी, ये पॉइंट तो हमने लेक्चर नंबर टू में भी सीखा था, मतलब कि कुछ एक ऐसी कमोडिटी जो एक ऐसे कैपेसिटी में है जो ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई कर सकती है। यहाँ पे देखो, commodity having a capacity to satisfy human wants. यार मुझे याद हो गया, तुम्हें याद है कि नहीं, है ना, मैंने देखो देख के नहीं बोला था, तुम्हें भी याद करना ये सब, उसे कहते हैं दोस्तों यूटिलिटी। तो ये एक कैरेक्टरिस्टिक है किसका, वेल्थ का। चलिए फिर क्या है स्कैरसिटी। स्कैरसिटी दोस्तों आप पहले ये समझिए इसका मतलब क्या होता है। स्कैरसिटी यानी कि कुछ चीज़ का कमी होना सर, यानी कि कुछ चीज़ का कमी होना। अच्छा करो, ओके सर, थोड़ा सा आइडिया लग रहा है हमें, ठीक है, समझाओ जरा। Commodity must be scarce in supply in relation to demand. अब मुझे एक बात बताओ, है ना, एक एक बात बताओ, आज चलिए किसका एग्जाम्पल ले, मैं आपको देख के जब कैमरा पे आता हूँ ना, मैं आप जब आप मुझे ऐसा मैं समझता हूँ कि मैं आपको देख रहा हूँ, मैं तभी अपने दिमाग में एग्जाम्पल लाता हूँ। ऐसा वो ऑलरेडी सेट करके आऊँ तो फिर मज़ा नहीं आता है ना, एक लाइव वाला इंट्रैक्शन हमारे बीच होना चाहिए। बाकी देखिए स्कैरसिटी मतलब यानी कि कुछ चीज़ की कमी। अब आप मुझे एक चीज़ बताओ, आप मुझे एक चीज़ बताओ, देखिए आपके पास ना एक ऐसी चीज़ है जो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आपके पास है भाई साहब, किसी पूरी दुनिया में किसी के पास नहीं है। क्या आप उस चीज़ को दस रुपये में बेच दोगे? नहीं ना यार, वो तो एक ऐसी चीज़ है जो सिर्फ आपके पास हो, मैं तो करोड़ों चार्ज करूंगा। अब जिसको आके लेना है ले लो, नहीं लेना मत लो। स्कैर्स यानी कि आपके पास जो चीज़ थी ना उसकी स्कैरसिटी है। क्यों दोस्तों? क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ आपके पास है। अगर सोचो वही चीज़ पूरी दुनिया में होती, हर किसी के पास होती, तो क्या उसकी वैल्यू आप अपने मन चाह से रख सकते थे क्या? आप जैसे अभी कह रहे हो ये जो चीज़ है ना, जैसे ये पेन है, ये सिर्फ और सिर्फ मेरे पास है, मैं इसकी प्राइसिंग रखूंगा एक करोड़ रुपया, जिसको चाहिए आके ले लो, ठीक है। वहां से अब एक दिन ऐसा हुआ, ये जो पेन है ना दोस्तों, ये जितने भी मेरे बच्चे देख रहे हैं सबके पास है, सबके पास। क्या मैं इसकी प्राइस एक करोड़ रख सकता हूँ क्या? नहीं ना यार, जिसको भी खरीदना रहेगा वो किसी और से आके खरीद लेगा, जो सस्ते में दे रहा है वो एक करोड़ वाले क्यों खरीदेगा? बस वही बात आ गई। इसको कहते हैं दोस्तों स्कैरसिटी। ट्रांसफरेबिलिटी यानी कि देखिए यार वेल्थ इसको कहते हैं, इसको वेल्थ तब कहेंगे जब आप एक इंसान से दूसरे इंसान के पास उसे बेच सको, ट्रांसफरेबिलिटी, ठीक है, ये तो हम सीखते आ रहे हैं इतने टाइम से। एक्सटर्नलिटी यानी कि दोस्तों आप ये जो वेल्थ अपनी दे रहे हो ना, ये किसी इंसान ह्यूमन बीइंग को जा रही है, ये इसका एक कैरेक्टरिस्टिक में जब आएगा तो ये जब चार चीजें आ जाती है एक वेल्थ उसको कहा जाता है। क्या क्या आना चाहिए सर? यूटिलिटी आनी चाहिए, उस चीज की स्कैरसिटी होनी चाहिए, उसके बाद वो ट्रांसफर होना चाहिए एक दूसरे से, उसके बाद दोस्तों उसकी एक्सटर्नैलिटी होनी चाहिए। वैसे ये कैरेक्टरिस्टिक्स को खैर आप इग्नोर मार सकते हो, लेकिन एग्जाम के तौर पे नहीं, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है।
Explain the characteristic of wealth. तब क्या करोगे, सोचते थोड़ी बैठोगे, तीन मार्क का है, हाथ में लिख देना यार, यूटिलिटी, स्कैर्सिटी, ट्रांसफरेबिलिटी और एक्सटर्नलिटी। हार्ड है क्या? नहीं ना, इजी है ना। ये चार पॉइंट्स आपको लिख के आना है और वेल्थ क्या होता है वो आपका एक्सप्लेन करना है। देखिए यहाँ से क्वेश्चन पिक होना, यहाँ से क्वेश्चन बनना बहुत मुश्किल है, लेकिन हमारी ड्यूटी क्या है, हमें तो हर चीज़ को रीड करना है ना। बाकी ये क्वेश्चन मुझे ऐसा लग रहा है ये इंपॉर्टेंट है, जैसे ये फिफ्थ पॉइंट हो गया, और बाकी ये पूरा क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट है ही, क्लासिफिकेशन ऑफ वांट्स वाला, हम उसका फिफ्थ पॉइंट पढ़ रहे हैं, समझ रहे हो ना क्या चल रहा है, ठीक है। पता चला, पता नहीं सर कौन सा फिफ्थ पॉइंट पढ़ा रहे, पता नहीं, नहीं नहीं क्लासिफिकेशन ऑफ वांट्स क्या चल रहा है। चलिए और दो पॉइंट है, ऐसे तो और तीन है, लेकिन पहले दो को क्लियर करते हैं और फिर एट्थ वाला जो पॉइंट है ना उसमें बहुत मजा आएगा। देखिए दोस्तों, पर्सनल इनकम यानी कि एक ऐसी आपने कुछ काम किया और इन द एंड आपको कुछ पैसे मिले दोस्तों, उसे कहते हैं पर्सनल इनकम। ओके सर, ये तो हमें पता ही नहीं था, आपने अच्छा बता दिया। हाँ हाँ मजे ले रहे हो मेरे, अरे यार मेरी क्या गलती, बुक में ही ऐसा लिखा है, समझिए ना। तुमने ऐसा कुछ काम किया और इन द एंड तुम्हें उसके बदले पैसे मिले तो तुम्हारी इनकम हुई ना यार, क्योंकि तुमने काम किया है, पैसे तो मैं तुम्हें दूंगा ना, तुम्हारे पापा को थोड़ी जाके दूंगा। तुमने इतनी मेहनत करी, पूरी सैलरी जब जाएगी किसे जाएगी, आपको जाएगी, उसे कहते हैं पर्सनल इनकम। ठीक है, ये तो सर हमें पता ही नहीं था, thank you. ठीक है, और यहाँ पे ध्यान दो, पर्सनल डिस्पोजल डिस्पोजेबल इनकम, समझिए आपकी इनकम थी ना दोस्तों, कितनी रखी है मैंने आपकी इनकम, आपकी इनकम है दोस्तों दस लाख रुपए। क्या बात है, बच्चा नाचने लग गया, क्या बात है सर, कुछ नहीं चाहिए, ठीक है ठीक है, पूरे साल की, ठीक है। अब पूरे साल में आपने पैसे कमाए, आपने हमारे भारत की प्रॉपर्टी यूज़ की, आपने हमारे नेशन के गुड्स एंड सर्विसेज को इस्तेमाल किया आपके बिजनेस में, तभी जाकर आपके पास दस लाख की इनकम आई है। चलो बेटा टैक्स पे करो, टैक्स तो देना पड़ेगा। तब आपने ना दोस्तों एक लाख बारह हज़ार का टैक्स दिया। अब आपने जब गवर्नमेंट को एक लाख बारह हज़ार का टैक्स दे दिया दस लाख में से, अब आपके पास कितना बचेगा, एट लाख एट्टी थाउजेंड। कैलकुलेशन गलत किएगा मैंने, हाँ ठीक है चलो कुछ भी हो आसपास को समझो ना यार तुम, ठीक है समझे। अब इतना इस्तेमाल करके अब तुम्हारे पास इतना पैसे बचते हैं, ठीक है, इतने पैसे बचे कितने, एट लाख एट्टी थाउजेंड। अब दोस्तों ये जो पैसे ये अब तुम्हारे हाथ में कब आएंगे, हाँ तुमने टैक्स पे कर दिया, हाँ अब जो लास्ट इनकम तुम्हारे हाथ में पहुंचती है, तुम्हारे हाथ में रहती है, उस इनकम को कहते हैं पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम। यानी कि तुम्हें तुम्हारी इनकम से इनकम टैक्स पे कर दिया, अब तुमसे गवर्नमेंट एक रुपया नहीं मांगेगी, अब जो भी पैसे बचे, हाँ ये मेरे इनकम है। जो आपके हाथ में आखिरी इनकम रहती है उसे कहते हैं दोस्तों पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम। कुछ दिक्कत थी नहीं, हाँ यहाँ तो एक नया कंसेप्ट था, ये हमने समझा क्योंकि कुछ हार्ड नहीं था। देखो ना यहाँ पे तो लिखा है that part of personal income, ऐसी इनकम जो आपने कमाई थी विच इज लेफ्ट ओवर, अब आपके पास वो बची है after payment of direct tax. Direct tax यानी कि आपने टैक्स पे करा किसको, गवर्नमेंट को। डायरेक्ट टैक्स मैं अभी आपको नहीं समझ समझा सकता, ये एक ऐसा कंसेप्ट है जो आप अपने ग्रेजुएशन में सीखोगे, अपने आगे के लाइफ में सीखोगे। जब आप एक सीए के फील्ड में जाते हो, सीएस के फील्ड में जाते हो, सीएमए के फील्ड में जाते हो, एमबीए के फील्ड में जाते हो, ये आपको तब सीखेंगे। डायरेक्ट टैक्स में अपने आप की हजार पेज की बुक है, ठीक है, मैंने सीखी है, मैंने पास भी किया एग्जाम। चलिए हाँ मुझे आता है, ऐसा नहीं कहना बस सर आपको आता नहीं, अरे भाई आता है मुझे, मैंने क्लियर किया है, मैं पास भी हुआ हूँ, ठीक है। चलिए आठवां पॉइंट पे चले, क्या कर रहे हैं अभी हम? क्लासिफिकेशन ऑफ वांट्स कर रहे हैं ना। बच्चा कह रहा है सर पता नहीं क्या कर रहे हैं। उसमें क्या चल रहा है? एट्थ पॉइंट चल रहा है जो है दोस्तों इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब आपको भी पता है दोस्तों इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है, जिसमें पैसे का इन्वॉल्वमेंट होता है, मॉनेटरी टर्म होता है कुछ तो। अब दोस्तों इकोनॉमिक एक्टिविटी ना चार टाइप्स में डिवाइडेड हो रखी है, जिसमें पहला है, क्या है पहला, आओ मेरे साथ बोलो, production, distribution, exchange and consumption. ये आता है इकोनॉमिक एक्टिविटी। मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटी अगर किसी कोई बात करे इकोनॉमिक एक्टिविटी तो उसके दिमाग में ये चार हेड पॉइंट्स आ जाने चाहिए। अच्छा इकोनॉमिक एक्टिविटी करता है तू, ओके, मतलब तू प्रोडक्शन करता होगा, डिस्ट्रीब्यूट भी करता होगा, कंजम्पशन तो करता ही होगा, साथ ही साथ एक्सचेंज भी करता होगा। हाँ ठीक है, समझा इकोनॉमिक एक्टिविटी। अब प्रोडक्शन, ये सबको अपन अभी डेप्थ में समझते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे प्रोडक्शन से। सर प्रोडक्शन क्या होता है सर? मतलब कुछ चीज़ को प्रोड्यूस करना, है ना, उसको प्रोडक्शन कहते हैं। हम इतने टाइम से दे सकते हैं। लेकिन सर कुछ चीज़ प्रोड्यूस करने के लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, है ना, तो बस हम वही इस चीज़ में बात करने वाले, जैसे उसको कहते हैं दोस्तों फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, मतलब कि एक प्रोड्यूस प्रोड्यूस करने के लिए क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। इसमें दोस्तों चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें से पहला है दोस्तों लैंड। वो आपको भी पता है आपको कुछ प्रोड्यूस करना है, पर कहाँ प्रोड्यूस करोगे? एक ज़मीन होगी तब उस पर जाके प्रोड्यूस करोगे ना, बस वही लैंड। ये एक नेचुरल चीज़ है। क्या आप लैंड खुद से बना सकते हो क्या? अरे सर मेरे बाजू में, घर के बाजू में खुद की लैंड बनाऊंगा, नहीं ना मेरे भाई, वो तो नेचुरल चीज़ है ना, बस लैंड। उसके बाद दोस्तों देखिए सेकंड प्रोडक्शन फैक्टर है लेबर। आपके पास लैंड तो आ गया, उस पर काम कौन करेगा, कितने एम्प्लॉयज़ काम करेंगे, कितने लेबर्स लगेंगे, लेबर्स को वेजेस भी तो देना पड़ेगा, वो सब फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसके बाद दोस्तों कैपिटल। अब आप सोचो लैंड खरीदने के लिए, लेबर्स को वेजेस देने के लिए, सैलरी देने के लिए, बाकी कुछ अदर एक्सपेंसेस करने के लिए आपको पैसे लगेंगे, प्रॉपर्टीज लगेगी, है ना। तो कैसे खरीदोगे वो सब प्रॉपर्टीज को? कैपिटल से। कैपिटल यानी कि पैसा। एंटरप्रेनर, अब देखो तुम ही सोचो, तुम्हारे पास लैंड है, तुम्हारे पास लेबर है, तुम्हारे पास बहुत सारा पैसा भी है, अब क्या उधर जाके छोड़ दोगे? हाँ हाँ मैंने बता दिया एम्प्लॉयज़ को, वर्कर्स को पता है क्या करना है, लेकिन दोस्तों उनको गाइड करने के लिए एक इंसान की जरूरत पड़ेगी। उस इंसान को कहते हैं दोस्तों एंटरप्रेनर, है ना। ये इंसान क्या करेगा, इन तीनों चीज़ों को मैनेज करेगा, बस। तो ये चार जो है दोस्तों इसे कहते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। अब देखिए दोस्तों आप इलेवेंथ में हो, आपको ना ये क्वेश्चन बनता है, एग्जाम में आता है, कोई बात नहीं, कभी कभार काफ़ी बार आया है, लेकिन दोस्तों अगर आप ट्वेल्थ में होते ना, ये आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आता, मैं आपको ऐसा कहता, ठीक है। अभी आप इलेवेंथ में हो ना, लेकिन ईजी था ना यार, एक प्रोडक्शन करने के लिए आपको किन चीज़ों की जरूरत पड़ती है आप ये याद नहीं रख सकते, ये तो बेसिक है सर, याद करने की भी जरूरत नहीं, ये तो हम हमारे दिमाग से लिख के आ जाते। हमें एक लैंड की जरूरत होती है, लेबर चाहिए रहता है, एक्सपेंस भी लगता है, मतलब जिसको हम कैपिटल कहते हैं उसको सबको मैनेज करने वाला कौन बॉस होना चाहिए, उसको कहते हैं एंटरप्रेन्योर। ठीक है सर, ये तो हम लिख देंगे। चलिए हमने प्रोडक्शन को समझा, अब चलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन पे। डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि आप एक चीज किसी और के से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ना, बस वही वाली बात कह रहे हैं। Division of factor reward among different segments of a society, मतलब आपकी जो चीज है आपने इनको भी दिया, इनको भी दिया, इनको भी दिया, ये कैसे होगा? ये डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू होएगा। ओके सर समझ गए। सर एक example, factor of production Claim their reward of rent, wages, interest, profit. अब आप मुझे बताओ, यहाँ लैंड है, ये जो लैंड है ना दोस्तों, आपको यहाँ पे क्या लगेगा, आपको यहाँ पे क्या देना पड़ेगा, आपको रेंट देना पड़ेगा। अब जो लेबर है यहाँ क्या दोगे, वेजेस दोगे। अब जो कैपिटल, कैपिटल पे देखिए आपको इंटरेस्ट मिलेगा या आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अगर आपने कैपिटल लोन लेके लाया है हम ना आपके कंपनी में, आपके बिजनेस में आपने लोन लेके पैसे लाए तो पैसे को चुकाना पड़ेगा, इंटरेस्ट दो ना भाई। एंटरप्रेनर, अब जो एंटरप्रेनर आपको पता है मेन बॉस है, जो भी पूरा मतलब प्रॉफिट बचेगा लास्ट में किसको मिलेगा सारा का सारा पैसा, एंटरप्रेनर को, है ना। तो बस ये क्या है कि रिवॉर्ड है। तो बस ये कहना चाहते हैं कि दोस्तों एक डिस्ट्रीब्यूट करता है अच्छी तरह से। अगर आपने इंटरेस्ट लिया तो आपने इंटरेस्ट की पेमेंट कर दी, आपने लैंड लिया किधर से रेंट पे तो आपने उसको रेंट दे दिया। तो कैसा है ये जो फैक्टर्स, ये जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है, इसमें डिस्ट्रीब्यूशन का भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। ठीक है, हमने क्या समझा, ये तो बहुत आसान सा था, ऐसा कुछ था नहीं कि हमें दिक्कत आई। चलिए अब वहाँ पे प्रोडक्शन सीखा, डिस्ट्रीब्यूशन सीखा, अब चलते एक्सचेंज और कंजम्पशन को समझते हैं और इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करते हैं। एक्सचेंज यानी कि गिव एंड टेक वाला रिलेशनशिप, लेना और देना वाला रिलेशनशिप, है ना। गलत नहीं सोचना पड़ेगा कर क्या, sale and purchase of goods. यानी कि देखिए दोस्तों, अगर मैं एक सेलर हूं, मैंने आपको गुड्स बेचे, आपने उसे खरीदा और बदले में आपने क्या दिया, पैसे। तो यहाँ पे मॉनेटरी तो ध्यान रखना ही, मॉनेटरी क्यों ध्यान रखना है सर, क्योंकि ये हम इकोनॉमिक एक्टिविटी की बात कर रहे हैं और इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी कि क्या, ऐसी एक्टिविटी जिसमें पैसे का इन्वॉल्वमेंट हो। ये तो हमने स्टार्ट में सीखा था ना, तो बस ये एक्सचेंज समझा, गिव एंड टेक वाला रिलेशनशिप। उसके बाद दोस्तों कंजम्पशन, यार मैंने कुछ बनाया है तो प्लीज उसे कंजम, उसको यूज तो करके देखो, उसे कहते हैं दोस्तों कंजम्पशन। तो दोस्तों देखिए इसी के साथ हमने क्लासिफिकेशन ऑफ वांट्स के एट पॉइंट को अच्छे से फिनिश करा। हाँ ये थोड़ा सा बड़ा था टॉपिक, टॉपिक जो है काफ़ी लेंदी था, इसलिए मैंने इसको दो लेक्चर में डिवाइड किए। लेकिन आपको क्या करना है अब, आपको ये दोनों लेक्चर को वापस एक साथ जो हमने कंटेंट सीखा है आपको दोनों को एक साथ रिवाइज करना है, है ना, क्योंकि दोनों एक ही आंसर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में देखने को मिल सकता है, बिल्कुल मिल सकता है। तो पूरी मेहनत लगा देनी है आपको, इसको अच्छे से क्लियर करना है, ठीक है। अच्छे मार्क्स लाने इस क्वेश्चन में अगर आपको एग्जाम में बाय चांस आ जाए। कैसे क्वेश्चन आएगा जैसे इसमें देखिए देखो देखिए दोस्तों, इसमें आ सकता है क्लासिफिकेशन ऑफ वांट्स में आपको इसे इंडिविजुअली पूछ सकते हैं कि इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होता है बताओ, या फिर दोस्तों आज ये भी पूछ सकते हैं आपको, नहीं ये तो नहीं पूछेंगे एग्जाम में, खैर ये पूछ सकते हैं कि वेल्थ क्या होता है, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। क्लासिफिकेशन वांट्स डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है चार मार्क का, क्लासिफिकेशन ऑफ वांट्स। अब आप सोचोगे सर क्लासिफिकेशन ऑफ वांट्स में तो टोटल एट पॉइंट्स है, आपके हिसाब से अगर चार मार्क का है तो कोई भी सिक्स पॉइंट्स को इजी इजी एक्सप्लेन कर दो। आइडिया लग रहा है ना, थोड़ा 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 सा आइडिया लग रहा है, कोई बात नहीं, अभी तो लेक्चर वन है यार, मतलब लेसन नंबर वन चल रहा है, आगे जैसे हम बढ़ते जाएंगे वैसे हम पढ़ते जाएंगे, आपको पता चलेगा कि एग्जाम के लिए हमें किस तरह से प्रिपरेशन करनी है। अब काफ़ी लोग बच्चे होंगे उनके एग्जाम्स आने वाले हैं, आप तो भाई अभी से मेहनत करने लग जाओ, है ना। इकोनॉमिक्स में आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं, भले ही आपने let start किया हो कोई बात नहीं, अभी भी लेट नहीं हुआ है, आप अच्छे मार्क्स ला सकते हो, ठीक है। तो चलिए फिर दोस्तों अब मिलता हूँ मैं आप सभी से लेक्चर नंबर फोर से, ओ सी एन एस पी वाले बच्चों से भी मिलूंगा ही, है ना, अपन तो अब एक रिश्ता जुड़ गया हमारा। लेक्चर नंबर फोर में मैं आपको मिलूंगा इकोनॉमिक्स के लेक्चर नंबर फोर में, हम लेसन नंबर वन को कर देंगे अलविदा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये मेरी Instagram आईडी है, प्यार बांटना है, लेक्चर के बारे में कुछ शेयर करना है, डाउट्स है, यहाँ पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलो फिर दोस्तों इस वीडियो को, इस लेक्चर को हम यहाँ पे एंड करते हैं। वापस मिलता हूँ आपसे किधर मिलूंगा, JR Tutorials पे, ठीक है। तो चलो ख्याल रखो अपना, मस्ती करो, पढ़ाई करो, वापस मिलते हैं। चलिए एंड करता हूँ।